केंद्रीय मंत्री Kaushal Kishore जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, इंडिया China में जिस तरीके से बॉर्डर पे ये बवाल चल रहा है, विपक्ष हमलावर हो रहा है, क्या जानकारी देंगे?
देखिए, इंडिया China यानी भारत और चीन की सीमा पर जिस तरह चीन सैनिक बेवजह कभी कभी ना कुछ जो है धोखाधड़ी करके और कभी हमला करना या झड़प करने का काम करते रहते हैं, ये बहुत निंदनीय घटना है। चीन जो है, जो कर रहा है वो गलत कर रहा है। हमारे सैनिकों ने मुंह तोड़ जवाब दिया और 300 से ज़्यादा सैनिकों को पीछे ढकेल देने का काम किया। उसमें कुछ हमारे देश के भी सैनिक उसमें घायल हुए, लेकिन पीछे नहीं हटे और चीन के भी सैनिक घायल हुए हैं और उसमें हमारी सेना ने उनको पीछे ढकेल देने का काम किया चीनी सैनिकों को। विपक्ष को चाहिए कि इस संबंध में पॉजिटिव बात करते तो ज़्यादा ठीक, लेकिन विपक्ष नेगेटिव बात हमेशा करता है। इस संबंध में आज माननीय रक्षा मंत्री राजनाथ जी 12 बजे लोकसभा में और 2 बजे राज्यसभा में इस संबंध में बयान भी देंगे। केवल बयान की वो लोग मांग कर रहे हैं कि बयान दें, जबकि विपक्ष को चाहिए था कि हम सब पूरा देश एकजुट है और चीन की ऐसी हिमाकत से पूरा देश निपटने के लिए तैयार है, ऐसा बयान जो है आना चाहिए था।
सर, जिस तरीके से अगर कांग्रेस की बात करें तो मध्य प्रदेश के कांग्रेस के नेता हैं, उन्होंने प्रधानमंत्री को मार देने के लिए इस तरीके से विवादित बयान दिया है।
मध्य प्रदेश के जिन नेता ने इस तरह की हरकत की है और ये कहा है कि मोदी जी की हत्या के लिए तैयार रहो, बाद में उन्होंने उसमें कहा इन the sense यानी उन्हें हराने के लिए तैयार रहो। तो अगर किसी लीडर को इस तरीके की बात बात वो बाद में बात बदल रहा है, मतलब वो चाहते हैं कि माननीय मोदी जी की हत्या हो, ऐसा जो है वो कांग्रेस का लीडर चाहते हैं, क्योंकि कांग्रेस हजम नहीं कर पा रही है मोदी जी के विकास कार्य को, मोदी जी के डेवलपमेंट का जो उनका तरीका है, जो उनकी थीम है और विकसित भारत बनाने की जो दो हज़ार सैंतालीस तक आगामी 25 साल का जो उन्होंने कार्यक्रम तय कर लिया है, इससे कांग्रेस घबरा गई है, विपक्ष घबरा गया है कि आने वाले 25 साल तक के जो है भाजपा को कोई हटा नहीं पाएगा। ऐसा रणनीति, ऐसा कार्यक्रम और इस तरह विकसित देश कैसे बने, पूरा बना करके आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पाँच पाँच छः छः घंटे मंत्रियों के साथ बैठक करने के बाद तय करने का काम किया। तो ये मेहनत नहीं देखते वो, उनके पास जब समय था कांग्रेस के पास, तब उन्होंने ऐसा विकसित भारत का सपने में भी नहीं सोचा। कुछ लोगों का विकास केवल करने पर लगे रहे। तो जो ये बयान है बहुत निंदनीय है और मैं तो कह रहा हूँ इस पर कार्रवाई होनी चाहिए उनके खिलाफ।
सर, इधर अखिलेश यादव कल दिल्ली आए थे तो वो कह रहे हैं कि जीएसटी की छापेमारी जिस तरीके से यूपी में चल रही है, सब कुछ बीजेपी ने तहस नहस कर दिया है और व्यापारी बहुत ज़्यादा परेशान हैं।
कुछ अधिकारियों ने इस तरह से किया है, ये सही है। कुछ अधिकारियों ने जा कर के दुकानदारों को परेशान करने का काम किया है। इस संबंध में हमने भी वार्ता की है और सरकार ने भी इसमें तुरंत जो है इनिशिएटिव लिया। मैंने जिलाधिकारी लखनऊ से अपने यहाँ मैंने उनसे बात की इस तरह से। अब उन उन लोगों को रोक लगाई गई है इस बात के लिए कि अधिकारी ये कुछ लोग अपनी तरफ से इस तरह से दुकानदारों को परेशान कर रहे थे। जिन भी व्यापारियों का कोई जीएसटी से लेना देना, उनके साथ बैठक करो, उनको समझाओ, बताओ और बातचीत करके एक बैठक करके उनके अंदर एक जागरूकता पैदा करो और उसके बाद क्या ज़रूरी है, क्या है, अपना व्यापारी बात रखेंगे, ये रखेंगे तो उस समस्या का समाधान होगा। लेकिन जीएसटी के जिन अधिकारियों ने जिस तरह जा कर के वहाँ किया वो गलत किया है, लोगों को वास्तव में परेशान किया है। इस संबंध में जो है माननीय मुख्यमंत्री जी भी नाराज़ हैं और जिन अधिकारियों ने किया है ये लीक से हट करके किया, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था।
उनके खिलाफ कार्रवाई?
निश्चित तरीके से मैं इसकी शिकायत करूंगा, उनके खिलाफ, ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी होनी चाहिए कि जिन लोगों ने जाकर के दुकानदारों को उनको कुछ बताने के बजाय बल्कि उनको परेशान करने का काम किया।
बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरा पर्सन चंदन के साथ दिल्ली से हृदय यादव, NewsPoint.